ओम नाम तीरा पावन है जो दुखों को करता दूर ओम नाम तीरा पावन है जो दुखों को करता दूर तू जलाए पाप सारे तू ही है जो दी सरूर ओम नाम तीरा पावन है जिन्दगी तुझसे मिली है तुझसे प्रभुना ताटू तू सुथा सागर है इश्वर दे दे निज अमरित के गुम ओम नाम तीरा पावन है जो दुखों को करता दूर तू जलाए पाप सारे तू ही है जो दी सरूर ओम नाम तीरा पावन है जर्म जर्मांतर सिमे तेरी ही आश्रित हूं प्रभु जर्म जर्मांतर सिमे तेरी ही आश्रित हूं प्रभु छोड़ू कैसी तेरा दामन है नजर में तू ही तू ओम नाम तीरा पावन है जो दुखों को करता दूर तू जलाए पाप सारे तू ही है जो दी सरूर ओम नाम तेरा आवन है तू ही माता है पितार जीव मातर का तू जीवन तू ही माता है पितार जीव मातर का तू जीवन तू ही स्नी ही मेत्र बंधू चाहू मैं तेरा हिसं ओम नाम तिरा पावन है जो दुखों को करता दूर तू जलाए पाप सारे तू ही है जो दी सरूर ओम नाम तिरा आवन है तेरी बाति में प्रभुजी लाग निश्दिन मेरा मन तेरी बाति में प्रभुजी लाग निश्दिन मेरा मन वेद ग्यान का पाव अमरित सार ठक कर दे जनम ओम नाम तिरा पावन है जो दुखों को करता दूर तू जलाए पाप सारे तू ही है जो दी सरूर ओम नाम तिरा पावन है दुर गुणों से दूर कर दो सद गुणों से साजिमन कर्म सा हो ना जिससे व्यर्थ ही जाए जनम ओम नाम तिरा पावन है जो दुखों को करता दूर तू जलाए पाप सारे तू ही है जो दी सरूर ओम नाम तिरा पावन है काम ना बाकी यही है अपनी भगती का दिरंग काम ना बाकी यही है अपनी भगती का दिरंग हर समय मेरे हिर्दय में जाग तेरी ही तरंग ओम नाम तिरा पावन है जो दुखों को करता दूर तू जलाए पाप सारे तू ही है जो दी सरूर ओम नाम तिरा पावन है शास्त्य संगीत राग खमाच राग खमाच का बहुत ही मधूर भजन हमने सुना और ये भजन एक मंत्र हमें याद आ रहा है मुंडक उपनिशत्य यदा पश्य पश्यते रुक्मवर्णम कतारम इशं पुरुषं ब्रम्मयोनिम तदा विद्वान पुन्य पापे विधूय निरंजन परमं साम्यम उपैती अब इस मंत्र का जो अर्थ है वो इस भजन में समाहित है तो हम यह मंत्र करेंगे और प्रत्थम हम थोड़ा भजन का जो भाव है वो थोड़ा सा भाव सुनते हैं तो भजन में क्या बताया जा रहा है भजन में जो यह भक्त है वो अपने भावों को प्रकट कर रहा है इश्वर के समक्ष इश्वर को कह रहा है भक्त कि हे प्रभु मैं मात्र तुमसे ही प्रिते करता हूं क्यूंकि जन्म जन्मांत्र से भक्त जो क्या अनुभव करता है वो सारी की सारी बात इश्वर के समक्ष प्राथना के सुति के रूप में उसको अपनी व्यथा अपनी बात बताता है भाप्रकट करता है हे परमपिता मैं मात्र तुमसे प्रिते करता हूं यह जितने भी सारे रिष्टे नाते हैं उस सारे के सारे रिष्टे नाते मैंने तुमसे जोड रखे हैं मेरी माता मेरा पिता स्नेही बंदू मित्र सारे के सारे रिष्टे तुम्हारे संग मेरे सबल होते हैं तो मैं तुम पर आधारितूं मेरी सारे दुर्गुणों को दूर तू करता है और मुझे सुख शान्ती आनंद प्राप्त करवाता है और अंत में इतनी सुन्दर बात बता दी कि मुझे अभी क्या कामना है मेरी एकी कामना है कि मेरा जो ये स्थिती है जो ये मेरे मन की भाव है ये जो मेरे योग्यता बनी है ये अंत तक वैसी ही बनी रहे मैं हमेशा मात्र तुमसे प्रीति करता रहूं और तुम्हारी आग्या का पालन करता रहूं तुम्हारा आदेश सुनूं और उस आदेश को मान कर तुम्हारा आदर सत्कार करूं और मेरा आचार, विचार, व्यवार दुरगुणों से दूर और सद्गुणों से भरपूर बन ना रहे बस मात्र मेरी यही एकिछा है मेरी अब यहीं एक कामना है अब यह कामना व्यक्ति की कभ बनती है प्ऩटा है जब मनुष्य को व्यक्ति को जी-जो तीन पदार्थ हैं आत्मा परमात्मा और प्रकुरति और था यह सारा संसार यह तीनों पदार्थों का जब भली भांती अच्छी प्रकार से वो उसको जान लेता है उसकी सही स्वरूप को समझ लेता है तब उसको यह भाव बनते हैं वो क्या सोचता है कि यह जो संसार है इस संसार में कोई भी ऐसी वस्तू नहीं कोई ऐसा एक पदार्थ नहीं कुछ भी ऐसा नहीं जो प्रार्थ करने के योग्य हो कोई एक वस्तू ऐसी नहीं क्यूं क्यूंकि सारे के सारे संसार के पदार्थ अस्थिर है परिवर्तन शील है कोई रिष्टा, कोई नाता, कोई पद, कोई प्रतिष्ठा, धन, दौलत, मान, सम्मान, सारा कुछ अस्थिर, अनित्य, आज है, कल नहीं है बताईए जिसका कोई भरोसा ही नहीं है, जो आज है वो कल नहीं रहता और जो वो कल रहता है, वो फूरना रूप से परिवर्तित हो जाता है, परिवर्तन होके हमारे समक्ष रहता है, जो हमारे काम का ही नहीं रहता तो जो संसार हमारे कांगा नहीं है अब इस संसार को एक संत महात्मा ने क्या बताया कि ये जो फूलों का जो एक मृत शरीर होता है जो फूलों से धका हुआ सडा हुआ मुर्दा वो है हमारा जगत ये जो सारे जगत की उपमा किसके साथ करके बताई कि एक मृतक शरीर जो फूलों से धका हुआ है तो वो क्या है दूर से दृष्टी में तो कैसा होता है दूर से वो जो धका हुआ फूलों के हारों से वो शरीर वो तो सुन्दर निखता है पर जब उसके निकट जाते हैं तो असहय दुरगंध उसके अंदर से सडे मुर्दे से कैसी असाय दुर्गंद आती है तो ऐसा महात्मा जनोने विद्वान जनोने संसार के उपमा करके बताया ये संसार ऐसा है दूर से लुभायमान आकरशित करता है पर जब उसके निकट जाते हैं जब वो हाथ में आ जाता है तब वो धूर के समान जब तक प्राफ्त नहीं होता तब तक तो उसकी बड़ी इच्छा रहती है और उसका वैल्यू होती है ऐसा लगता है यही सब कुछ है यह मिल जाने से ही मैं सुखी हो जाओंगा और जब वो ही वस्त हाथ में आ जाती है तब तो उसमें कोई आनंद, कोई सुख, कोई जैसे म्रग जल तृष्णा एक रेगिस्तान में म्रग जो है प्यास का मारा रेगिस्तान में जो धूल मिट्टी होती है रेती वो सुर्य के प्रकाश से चमकती है और दूर से वो जल की तरह जैसे पानी है वैसा भास्त होता है तो उसको लगता है यह आगे जल है और वो भा उसकी जाती है अच्छा यहां नहीं है आगे जल है फिर भागता इस तरह से भागता भागता उसके प्राण निकल जाते हैं अत्रुप्त प्राण वो अत्रुप्ती में जब मनश्य वो व्यक्ति प्राणी मरता है तब फिर आगे उसके लिए अन्या एक शरी तैयार होता है उस अत्रुप्त इचाओं को पूर्ण करने के लिए नया शरीर उसके लिए समक्ष तयार होता है और वो नया शरीर धारन कर लेता है उसी प्रकार मनश्य का भी इसी तरह ये जल में जल की तरह जो तरशना मिर्ग तरशना जल तरशना वो भागता रहता है संसार के दार्थों एक क आत्में आ गया तृप्ति नहीं आई अच्छा आगे यह गुसरा वाला मिलेगा तब तो तृप्ति आ जाएगी इसी तरह से भटकता भटकता जब मिर्टिव आते हैं तब उन्हें इच्छाओं और तृष्णाओं अधूरी इच्छाओं और अधूरी तृष्णाओं से जब वो आनत्याकता है फिर उसके समक्ष एक नया जीवन नया शरीर नई योनी में उसके लिए तैयार रहता है और यह आवागवन का चक्कर यह जन्म मिर्टिव का चकर ऐसे ही प्राणियों के लिए जीवात्मा के लिए चालू रहता है तो इस जन्म मरण क चकर से छूटना तो उस छूटनी का उपाई आज ये भजन में भी बहुत सुंदर भाव थे और उस भजन के जो भाव थे वो वैसा वाला हम मुंडक उपनिश्यद का मंत्र करते हैं उस मंत्र में हमें बहुती सुंदर तरीके से व्यक्ति जीवात्मा कैसे इस मिर्ग चना से जू भटकन उसकी भटकन अत्रुप्ति समात हो करके और वो कैसे परम सुख परम आनंद परम शांती प्राप्त करें उसके लिए यह मंत्र है तो हम यह मंत्र करते हैं मुंडक उपनिश्यद का अब यह मुंडक उपनिश्यत का प्रथम खंड और मंत्र संख्या तीन तो इसका प्रथम हम थोड़ा शाप्दिकार्थ समझ लेते हैं तो क्या यह पहला शब्त यदा यदा अठा जिस समय घ्यान आफिर समादी में तो घ्यान के समय या फिर समादी में फिर क्या है पश्य अठा शुद अंतह करण वाला घ्यानी पुरश जब ग्यान से या समादी के समय मुझो ग्यानी पुरुष है फिर क्या बताते हैं पश्यते अठा देखता है जब ग्यानी पुरुष ग्यान से देखता है तो किसको देखता है तो आगे क्या है रुक्मवर्णम रुक्मवर्णम अठा प्रकाश समस्त प्रकाशित पदार्थो का प्रकाश करने वाला इश्वर का नाम रुक्मवर्णम यहां इश्वर के जो गुन है कर्म है स्वभाव है उनके नामों को दर्शाया गया है और उस नामों को नामों के माध्यम से उनके अर्थ को जानकर समझ कर और कैसे इश्वर को प्राफ्त करके जीवात्मा तृप्त हो ज्ञान से युक्त हो करके उस इश्वर को प्रकाश स्वरूप इश्वर को देखता है इश्वर का नाम प्रकाश स्वरूप अर्था यह जो लाइट में प्रकाश है या सुर्य वो प्रकाश नहीं प्रकाश स्वरूप अर्था यह जितने भी पदार्थ हैं जो हमें प्रकाश देते हैं, विध्यूत है, सूर्य है, चंद्रमा है, पूरा सौर मंडल है, तारा आधी, जितने भी अगनी, आधी, जितने भी प्रकाशक पदार्थ हैं, उन सारे प्रकाशक पदार्थों को प्रकाशित करने हारा इसलिए इश्वर का नाम प्रकाश है, रुक्मवर्णम, क्यूंकि वो सारे पदार्थों को प्रकाशित करता है, इसलिए उस परमपिता परमिश्वर का नाम रुक्मवर्णम, फिर क्या बता दिया, कतारम, अथा जगत का उत्पादक, इश्वर कैसा है, पूरे जगत को प्रक जगत का स्वामी ये पूरे जगत का स्वामी जिसने बनाया जो चला रहा है और जो अंत में जब समय आता है तब उसको नश्ट भी करता है विलाय कर देता है तो उसका स्वामी भी वही कहलाएगा है ना तो ये पूरे ब्रहमांद का परमपिता परमिशर स्वामी है इसलिए उ पुरुषम अब पुरुषम क्यों कहा क्योंकि जो सब में व्यापक है इश्वर को पुरुष जीवात्मा को भी पुरुष कहा है और परमपिता परमेश्वर को भी पुरुष कहा है क्योंकि वो सारे प्रम जितने भी प्राणी है उन सारे प्राणियों में सर्व व्यापक कण कण में व्यापक है इसलिए उस पर्मपिता को पुरिश कहा है तो उस पुरिश को भ्रमयोनिम् फिर क्या बता दिया अन्तमी प्रत्रमपंक्ते में भ्रमयोनिम् यह जो संपूर ब्रहमान्द जो नियामअ कुली चल रहा है उसको प्रकट करता है ब्रह्म योनिम यह जो चार वेद बनाए इसलिए इश्वर को क्या बता दिया ब्रह्म योनि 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 है इश्वर की जैसे दूसरे सारे प्राणियों की योनि यतिर मानश्य योनि पश्य योनि और पक्षी योनि और वैसे ही इश्वर की योनि वेद को बताया क्योंकि वेद के माध्यम से इश्वर प्रकट होता है इश्वर का प्रकटी करण होता है इश्वर का प्रमाण है यह वेद और यह जो सारा समस्त संसार है समस्त प्रमाण क्या करता है इश्वर का प्रमाण देता है यह जो संसार बनाया वो संसार इश्वर क्या बोलत जैसे आप देखे इस शरीर में ये जो वाणी बोलती है नियमानुकुल शब्द निकलते हैं तो ये जो वाणी हमारे नियमानुकुल चलती है बात होती है फिर हाथ चलते हैं पैर चलते हैं ये कैसे चलते हैं नियमानुकुल चलते हैं तो ये शरीर में जो सारी किरिया नियमा चलाता है तो उस किर्याओं को चलाने का प्रमान आत्मा है आत्मा दिखता नहीं पर यह जो जितनी भी किर्याएं दिख रही है उन किर्याओं को करने वाला आत्मा का प्रमान है वो प्रकटी करन है उस बातों से इन किरियाओं से क्या समझ में आता है हां अंदर एक आत्मा चेतन है जो सारी क्रियाओं को सारी शरीर को सारे शरीर को चलाता है वैसे ही जैसी नहीं पता नहीं क्यों ऐसा गला में जैसे इंजिन है अब इंजिन आगे बढ़ता है पीछे जाता है फिर रुक जाता है अब इंजिन चलता तो भाप से है पर इसकी जो इचुक किरियाएं है वो इचुक किरियाएं किसका प्रमान देती है इंजिन के अंदर कोई ड्राइवर बैठा है हमें नहीं दिखता पर अंदर कोई ड्राइवर बैठा है जो ये सारे इच्छ किरियाओं को कर रहा है तो जैसे शरीर में आत्मा का प्रक्टिकरण हमारी किरियाओं से हो रहा है और इंजिन का जो मिसाल बताया दृष्टान के इंजिन में भी जो इच्छ की किरियाएं हो रही है वो किसका प्रमाण है ड्राइवर का तो वैसे ही ये जो ब्रमाण पूरा चल रहा है नियम अनुकूल एकदम रित्वे नियम से आती है ये प्रिथवी चल रही है सुवर्य मंडल चल रहा है सुरिय चंद्र सब जो अपने चकर चल रहा है ये जो ब्रमाण का ये ब्रमाण का चकर क्या प्रमारित करता है ये कि जब जी चाहा तब नियम से जो नियम से चल रहा है वो इश्वर का प्रकटी करण है ये प्रमाण है इश्वर का के इश्वर की सत्ता है इश्वर सर्व व्यापक है इश्वर कणकण में बसा हुआ है और इन सारे ब्रमाण को नियमानुकुल चला रहा है तो उस इश्वर को को देखने की बात हो रही है फिर दूसरी पंक्ति में क्या बता दिया तदा विद्वान तदा उस समय वह ग्यानी मनश्य पुञ्यपापे दूय निरंजन पुञ्यपापे शुब शुब कर्मों के जो संसकार है। उसके अंदर आत्मा के अंदर कितने जन्मों जन्मांत्र से वो जब भी ये इस तरह के श्रीर धारण करता रहता है तो उसके मन के अंदर अंतहकरण में उसके संस्कार बनते जाते हैं, स्थापित हो दे जाते हैं, तो वो जो संसकार है, शुब भी है, अशुब भी है, कभी वो शुब कारिये करता है, कभी अशुब कारिये करता है, तो उसको पापपनिये बताया, तो पापपनिये को क्या बता दिया, विधुय, निरंजन, विधुय था, त्या आत्मा के अंदर देखता है, तब क्या होता है, तब बताते हैं, तब वो इस सारी संस्कार उसकी अंदर जो मन में हैं, पाप पुन्य के, शुब अशुब के जो संस्कार, उन सब को त्याग देता है, विदूय, फिर आगे क्या बता दिया, विदूय, निरंजन, पर्मम साम्य निरंजन अर्थात रागद्विश अब इस आत्मा के अंदर मन के अंदर कितने सारे रागद्विश अब रागद्विश कहां से उत्पन होते हैं रागद्विश उत्पन होते हैं अविध्या से अविध्या के कारण रागद्विश उत्पन होते हैं रागद्विश से क्या उ प्रिय दुख और सुख मान और अपमान यह सब रागद्विश से उपज़ता है तो यह सारा कुछ जो प्रिय अप्रिय दुखसिक भासता है इस रागद्विशों को तजना यह कब व्यक्तित तज़ पाएगा जब उसको पूर्ण वैराग्य होगा और वैराग्य का उत्पन ह होता है जब विवेक उत्पन होता है तो विवेक का उत्पन होता है जब तत्व ग्यान होता है तो तत्व ग्यान का उत्पन होता है जब तीनों बदार्थों का आत्मा परमात्मा और जगत पूरे संसार का जब पुर्ण ग्यान प्राप्त होता है अर्थात तत्व ग्यान से से विवेक उत्पन होता है विवेक से वेरागय उत्पन होता है और वह वेरागय वेरागय का अर्थ क्या है सत्य को पकड़ना और असत्य को छोड़ते जाना सत्य किस सत्य को पकड़ना है यहां रागद्विश की बात हो रही है इस मंत्र में तो सत्य क्या है सारे आत्माओं के अंदर सारे प्राणियों में हमारे जैसी आत्मा है अपने आत्मा के तुलिए सारी आत्माओं को प्रेम पूर्ण व्यवार करना बताया है न तो सत्य क क्या है सारी आत्माओं से सबसे साथ एक जैसा समान पीरती करके प्रेम पुर्ण व्यवार करना सत्य है और सत्य क्या है कि राग द्विश करना ये ये व्यक्ति मेरे प्रिय है इसको आगे करूंगा हर तरह से क्यूं क्यूंकि मुझे प्रिय है मुझे उससे राग है, उसको आगे, और यह अप्रिय है, उसको पीछे धके लूँगा, क्योंकि यह मुझे अप्रिय है, यह त्वेश है तो जब तक जैसे प्रमान बताए जाते हैं न, अब व्यक्ति ज्ञानवान है कै अग्यानी है उसका प्रमान पता ही क्या है व्यक्ति को वेराग्य हुआ है या नहीं हुआ है उसका एक ही प्रमान है सशक्त प्रमान सटी पता ही क्या प्रमान है अगर किसी व्यक्ति में राग द्वेश नश्ट हो गया तो समझना वो पूर्ण ग्यानी है और उसको पूर्ण वेराग्य है उसके अंदर राग, द्वेश, इर्श्या, अभिमान, लोब, लालत, संपोनत, तासे नश्ट हो जाते हैं, अपने आप नश्ट हो जाते हैं मात्र पद को प्राप्त करने से प्रतिष्ठा प्राप्त करने से यश प्राप्त करने से वस्त्र बदल देने थे बड़े-बड़े संस्थान बना देने से वैराग्य की उपाधी नहीं मिलती वेराग्य का तात्परिय एकी बात हमारे चारों वेद उपनिशद दर्शन जितने भी आश ग्रंथ है सब वेराग्य का अर्थ और प्रमान यही है कि व्यक्ति के अंदर राग द्वेश समस्त राग द्वेश नश्ट हो जाए इर्शया अभिमान लोब लालच नश्ट हो जानी चाहिए पूरी तरह से तो राग द्वेश भरा पड़ा है फिर कैसे हम उसको वेरागी नहीं कह सकते तो हमें वेराग्य प्राप्त क्या बताया च जब ज्ञानी पुरिश इन राग द्वेशों को विधूय पूर्णता से छोड़ देता है तब पर्मम साम्यम उपहती तब उस पर्मम पिता परमेश जैसी साम्य साम्य अर्थात वैसी ही जैसा इश्वर है इश्वर कैसा है सत चीत आनंद स्वरू और जीव कैसा है सत भी है चित भी है पर उसके अंदर आनंद खूटता है तो वो आनंद जो उसके अंदर खूटता है तब वो ज्ञान को प्राप्त करके तत्व ज्ञान को प्राप्त करके विवेक को प्राप्त करके वैरागय को प्राप्त करके उस इश्वर को अपने आत्मा के अंदर जब वो कि अमाबी तब सत्चित तो ठाई और आनंद खूटता था वो आनंद भी उसने प्राप्त कर लिया तो इस सतरे से कितनी मंत्र में इतनी सुंदर बात बता दी कि सत्चित आनंद स्वरूप हमें इश्वर की तरह है जो हम सत्वी हैं चित्वी हैं सततथा अस्तित है हमारा हम चेतन है पर हमारे अंदर आनंद नहीं है वो आनंद की प्राप्ति के लिए जो हम संसार के पीछे हमेश भागते रहते हैं पदों के के पीछे प्रतिष्ठा के पीछे यश के पीछे धन के पीछे क्या पता संसार के प्रत्येक वस्तूओं के पीछे भागते हैं कि हमें उसमें आनंद प्राप्त हो जाएगा तो यहां मंत्र हमें क्या बता रहा है ना संसार में आनंद कहीं है ही नहीं है ही नहीं तो मिलेगा ही नहीं वो दूर से भासता है सड़े मुर्दे की तरह वो दूर से दिखता तो है मिर्ग जल तृष्णा की तरह दूर से जल भासता तो है पर है नहीं तो संसार में वो आनंद जो जीव चाहता है जीवात्मान जिस आनंद को प् हमी है जो उसके अंदर तुर्टी है वो तुर्टी मात्र और मात्र इश्वर को प्राप्त करके ही उसके तुर्टी पूर्ण हो सकती है और उस इश्वर की प्राप्ति हमें कैसे करनी है वो भी मंत्र के माध्यम से बता दिया भजन के माध्यम से कितनी सुंदर बातें बता दी क की हमें मुँगरी राग द्वेशों को नश्ट करना है और उसके लिए तत्वग्यान अरठ अठात इन तन थीनों फदार्थों का आत्मा खात्मा क्या यीस संसार क्या इन तीनों को बार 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 इनके स्वभाव को गुणों को कर्मों को जाचना परखना देखना और उनका चिंतन मनन करने से फिर हमारे अंदर तत्वग्यान उत्पन हो जाता है और तत्वग्यान से विवेकी प्राप्ती होती है विवेक प्राप्त हो गया तो वैरागय अपने आप संसार स वेरागय हो जाता है, फिर कोई न पराया न अपना, वेरागय का अतात परे क्या है, सब मेरे हैं, कोई पराया नहीं, सारे के सारे समक्ष, जितने भी प्रानी हैं, मेरे समक्ष, जो मेरे संपर्क में आया, वह मेरा, मैं सब को सुख पहुंचाऊंगा, सब की उन्नती के लिए म मैं प्र्यास करूँगा सबको सयोग दूँगा यह स्थिती जब बन जाती है तब हमें पूर्णता से सुख शांति आनंद प्राप्त होता है और लेत्यू के बाद हम इसी जीवन में हम हम जीवन मुक्त भी बन जाते हैं और मित्यू के बाद फिर हमें कोई भी शरीर धारण करने की आवशकता नहीं होती और हम मुक्ष के अधिकारी बन जाते हैं तो आगे का हम अब अगली बार कर दें हैं हमारा समय हो चुका है ओम ध्यो शांति रंतरेक्षम शांती पिथविशांती रापह शांती रोशधय शांती वनस्पतय शांती विश्वे देवा शांती ब्रम्म शांती तर्वं शांती शांती रेव शांती साम शांती रेदि ही ओम शांती ही शांती ही शांती ही सर्वे प्र्यो नमा अप सब का बद्वर धन्यवार्द झाल